आप लोग सब पता है APPSC इशू का लेटेस्ट अपडेट क्या है। हम लोग का पेरेंट्स टीम्स ने 10 तारीख से लेकर 12 तारीख तक बंद कॉल डिक्लेयर किया गया था और <clears throat> उस बंद कॉल में जितना भी हम लोग का पेरेंट्स टीम से ये रिक्वेस्ट किया गया था कि पीसफुली बंद कॉल हो, कोई पत्थरबाजी ना करे, कोई गवर्नमेंट प्रॉपर्टी को डैमेज ना करे। इसका चलते जितना भी हम लोग का पब्लिक्स है, जहाँ जो ईटानगर में हुआ, पासीघाट में हुआ, दापोरिजो में हुआ, आलो में हुआ, सेप्पा में हुआ, सबने पीसफुली मेंटेन किया है। जितना हम लोग का पेरेंट्स जिस वे से रिक्वेस्ट किया था, इनको ये जो पैक्ट है, इनफैक्ट आप लोग भी देखा होगा, पुलिस से आया, एडमिनिस्ट्रेशन से आया, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी से आया है कि ये सब तोड़ फोड़ हुआ नहीं है, कोई भी अपना हाथ पे लॉ को लिया नहीं है। तो पीसफुली हम लोग का बंद कॉल, जो पेरेंट्स टीम का बंद कॉल सक्सेस हुआ। और we as a Pan Arunachal Joint Steering Committee, हमने पहले भी बोला कि we as a aspirant और I being a government employee, I cannot go against the what call law. जहाँ तक डेमोक्रेटिक राइट्स है, हमको बनता है, उसमें हम लोग करेगा। इसलिए हमने बोला कि जब Pan Arunachal Joint Steering Committee बंद कॉल डिक्लेयर नहीं कर सकता है, अगर पेरेंट्स टीम या कोई भी एसोसिएशन आंसू भी बंद कॉल डिक्लेयर किया, हम अप्रिशिएट करता है, क्योंकि हम लोग का 13 पॉइंट ऑफ डिमांड को जैसे भी कैसे कि सक्सेस होना है, बस हम लोग का वही डिमांड है। इसलिए कोई भी हम लोग का 13 पॉइंट ऑफ डिमांड को यहाँ पे गवर्नमेंट का टेबल पे रख देता है, including our parents teams and ANSU team, we will appreciate. On that base हमने 9 तारीख को प्रेस ब्रीफिंग रखा along with my fellow aspirants. उसमें भी हमने कहा कि हम लोग का जो पेरेंट्स टीम को जो बंद कॉल डिक्लेयर किया, हम अप्रिशिएट करता है, और जो हम लोग का मुद्दा को जो, जो आगे लेके गया है उसको भी हम अप्रिशिएट करता है। और हम गवर्नमेंट को भी रिक्वेस्ट किया गया था कि आप लोग हम लोग का जो डिमांड को आप लोग फुलफिल किया जाए, क्योंकि वो अनदर सिटिंग करने का जरूर नहीं है, अभी वो गवर्नमेंट का ही एक्चुअली जो काम करने का था। इसलिए मैं दिल से धन्यवाद देता हूँ जितना भी जो, अ, पुलिस प्रशासन है, आप लोग टैक्टफुली यहाँ पे डील किया, और जितना भी हम लोग का पब्लिक्स है आप लोग भी सपोर्ट किया, और जितना भी पेरेंट्स टीम्स है यहाँ पे हम लोग को सपोर्ट किया, और जितना भी एस्पिरेंट्स है, स्पेशली मेरा Pan Arunachal Joint Steering Committee का मेंबर्स को मेरा गाइडेंस पे आप लोग जिस वे से हमने बोला कि कोई लोग को अपना हाथ में नहीं ले, आप लोग भी लिया नहीं, पीसफुली आप लोग भी यहाँ पे साथ दिया, उसके लिए मैं दिल से धन्यवाद। लेकिन <clears throat> ये जो बंद कॉल का बाद में आप लोग जो देख रहा है कि किस वे से स्थिति यहाँ पे सिचुएशन गरमाया जा रहा है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और गवर्नमेंट का तरफ से, आप लोग यहाँ पे देखना पड़ेगा। ये जो टीम को, जो हम लोग का पेरेंट्स टीम्स को, यहाँ पे एक ऐसे नोशंस दिया जा रहा है कि ये लोग पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, ये लोग एक्सटर्नल फंडिंग किया गया है। हम यहाँ पे साफ शब्दों में बोल सकता हूँ कि यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्सेस यहाँ पे फंडिंग नहीं किया है। चाइना यहाँ फंडिंग नहीं किया, पाकिस्तान यहाँ फंडिंग नहीं किया। यहाँ पे अगर ये पेरेंट्स टीम आया भी है तो हम लोग का थर्टीन पॉइंट्स ऑफ डिमांड को रखने के लिए आया। और इसलिए हम यहाँ पे बोलता है कि कोई भी हम लोग का जितना भी जनता यहाँ पे एक गलत नोशंस गवर्नमेंट का तरफ से दे रहा है, एडमिनिस्ट्रेशन का तरफ से दे रहा है कि ये जो बंद कॉल है, बंद कॉलर्स है, पेरेंट्स टीम लोग यहाँ पे पॉलिटिकली मोटिवेटेड होके आया है, हमको ऐसे नहीं लगता। I being the Pan Arunachal Joint Steering Committee chairman, हम बोल सकता है कि ये पेरेंट्स टीम जब तक थर्टीन पॉइंट ऑफ डिमांड और जब तक APPSC इशू कोई बात करे तब तक ये लोग कभी पॉलिटिकली मोटिवेटेड नहीं हो सकता है। यस, अगर उसका अलावा अगर गवर्नमेंट को टारगेट करता है, सीएम को गिराना है, बामेंग पुलिस को गिराना है, अगर वो सब बात करता है, अगर गवर्नमेंट का दूसरा जो फ्लैगशिप स्कीम्स है उसका बारे में बात करता है, then we can say कि ये पेरेंट्स टीम पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। इसलिए जितना भी जनता है, आप लोग यहाँ पे ऐसे नोशंस देने वाला को आप लोग केयर नहीं करना है। हम लोग जब पान अरुणाचल जॉइंट स्टीयरिंग कमेटी हम जब तक रहेगा ये इशू को कभी पॉलिटिकलाइज, हम लोग इशू का प्योरिटी को जिस वे से बरकरार रखा है ये नौ महीना में, हम लोग जब तक लॉजिकल कंक्लूजन नहीं लाएगा तब तक I being the chairman of Pan Arunachal Joint Steering Committee, हम जितना भी जनता को ये आश्वासन देता है कि ये इशू कभी पॉलिटिकली मोटिवेटेड वे पे जाएगा नहीं। और गवर्नमेंट को भी हम ये संदेश दे रहा है कि आप जिस वे से आप अपना काम नहीं करके यहाँ पे हम लोग का पेरेंट्स टीम्स को आप यहाँ पे और हम लोग का ग्रुप और जनता का बीच में ये नफरत पैदा कराने का कर रहा है, ये भी आप लोग मत कीजिए। इसलिए यहाँ पे जनता लोग समझना पड़ेगा ये लोग को किस लिए टारगेट किया जा रहा है। नो डाउट ये लोग बंद कॉल डिक्लेयर किया, लेकिन जनता लोग समझना पड़ेगा इस इशू पे ये ऐसे एक स्टेट का बहुत बड़ा इशू है जहां पे AAPSU चुप हो गया, वो लोग को स्कीम देके यहाँ पे चुप कराया गया है। बाकी एनजीओ, बाकी सीबीओ कुछ नहीं बोल पा रहे because they have their own obligations. यहाँ पे सब ऑफिसर्स यहाँ क्यों चुप है? क्योंकि सबका ऑब्लिगेशंस है, सब लोग का पास हिम्मत नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे जो हिम्मत जुटा के आया है, एटलीस्ट ये पेरेंट्स टीम ही है अभी जो हिम्मत जुटा के आया है, इसलिए इसको सपोर्ट करना चाहिए और ये लोग का जो अर्ली रिलीज के लिए यहाँ पे सब मांग करना चाहिए। और जितना भी मैं जनता को मैं साफ शब्दों में कह दूं, ये जो हम लोग का इशू को सेक्रेटरीट का ऑफिसर से लेके पुलिस प्रशासन, एडमिनिस्ट्रेशन, जितना भी सीबीओ लोग जो पोस्ट में होते हुए भी ओपनली नहीं बोल सकता, लेकिन हम लोग को पीछे से हम लोग को प्रोत्साहित करता है कि ये आप लोग का इशू जेन्युइन है, आप लोग कीजिए। वो लोग का पास मोरल ऑब्लिगेशन जो एक ऑब्लिगेशन होता है नहीं बोल पाता है, हम लोग को बोलता है, इसलिए हम लोग यहाँ पे इंडिपेंडेंटली कर रहा है। और हम लोग को ये भी बोल रहा है कि आप लोग का इशू अच्छा है और इसको प्योरिटी का साथ में लॉजिकल कंक्लूजन लाना है, इसलिए हम बोल रहे हैं कि ये बिल्कुल पॉलिटिकली मोटिवेटेड नहीं है।
इंस्टीड ये जो हम लोग का पेरेंट्स टीम ने जो हम लोग को साथ दिया है, इसको हम लोग अप्रिशिएट करना चाहिए, इसमें नेगेटिविटी पैदा फैलाना नहीं है। और जो हम लोग का बंद कॉल का बाद में आप लोग देखिए, बंद कॉल डिक्लेयर कब किया? बंद call declare I think parents team जब बंद कॉल डिक्लेयर किया था, उस उस वक्त में हम लोग ग्यामर पादंग का वहाँ जो एक लास्ट राइट्स था, उसमें हम लोग बिजी था। हम लोग का जितना भी पान अरुणाचल जॉइंट स्टीयरिंग कमेटी का मेंबर्स उसमें सब था। Almost up to eight and nine we have we was there in the Padang's resident जहाँ पे उसको अंतिम विदाई हम लोग अपना जो स्टेट का हीरो को दे रहा था, उस वक्त में शायद ये लोग बंद कॉल डिक्लेयर किया था। इसलिए जब हम लोग नौ तारीख में हम लोग जब प्रेस ब्रीफिंग किया, उसमें भी हम कुछ नहीं बोला, हमने वही बोला स्टेट गवर्नमेंट बामेंग फिलिक्स और पेमा खांडू सर को हमने बोला, ये वादा आप दोनों के, आप आप दोनों का लिखित है यहाँ पे, स्टेट पूरा देखा है, सारा अरुणाचल देखा है, सारा इंडिया देखा है कि आप लोग यहाँ पे झूठ बोला गया है। इसका चलते ये जो का पेरेंट्स टीम का मजबूरी में ये लोग बंद कॉल गया। इन पे हम उसमें भी कहा गया था, जी ट्वेंटी समिट का उसमें भी बंद कॉल करना था, कोई लोग का बहुत बोला, लेकिन हमने ऐसे इंटेलेक्चुअली हम उसको माना नहीं है। और इनफैक्ट कभी हम लोग जो जितना भी पान अरुणाचल जॉइंट स्टीयरिंग कमेटी का मेंबर्स है, एस्पिरेंट है, आई बीइंग द चेयरमैन, कभी हमने वायलेंस को, कभी हमने बंद कॉल को, कभी हमने इंडोर्स किया नहीं। कहीं भी हम देखा होगा जितना भी सोशल मीडिया ग्रुप्स में, अभी एडमिनिस्ट्रेशन को भी, पुलिस को भी, गवर्नमेंट को भी आप निकाल के देखिए, जहां पे हम वायलेंस को वो क्या इंडोर्स किया, कभी भी हम वायलेंस को इंडोर्स नहीं किया। इनफैक्ट हम एक डेमोक्रेटिक मीन्स को ही हम अपना एक टूल समझा है और आगे भी हम लोग डेमोक्रेटिक मीन्स को यहाँ पे रखेगा। इसलिए यहाँ पे जिस वे से ये लोग हम लोग का पेरेंट्स टीम को बिफोर बंद कॉल ये लोग उतार के लेके गया है, ये लोग को देखिए, यही एडमिनिस्ट्रेशन, यही डीसी तालो पुतुम सार था और यही गवर्नमेंट, यही पेमा खांडू, यही होम मिनिस्टर बामेंग फिलिक्स, ये लोग का जब अपसू बंद कॉल डिक्लेयर करता है, ये लोग का ये आर्टिकल थ्री what call sorry ये 144 ये सीआरपीसी कहाँ गायब हो जाता है? 144 सीआरपीसी आप लागू करने का बाद में आप जो डिटेंशन ऑर्डर ये लोग का अपसू का अगेंस्ट में क्यों नहीं किया गया था? अपसू भी इसी मुद्दा पे आया था। इनफैक्ट इसी मुद्दा पे आके वो लोग का शीशा तोड़ा है बोल के यहाँ पे बंद call. It's not only the bandh call has been declared in the only in Itanagar region, AAPSU तो इंटर स्टेट में बंद कॉल डिक्लेयर किया गया था। उस समय भी आप लोग पुलिस फोर्स लेके आया गया था। उस समय पे आप लोग जो अपसू का जितना एग्जीक्यूटिव मेंबर्स को बिफोर हैंड आप लोग क्यों वो नहीं किया?